हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Nursing Reviews And Quiz में। दोस्तों आज एक बार फिर से आप सभी के लिए लेटेस्ट वैकेंसी हम यहां पर लेकर आ चुके हैं। दोस्तों आज की जो वैकेंसी है बिल्कुल परमानेंट होने वाली है। दोस्तों दोस्तों आज की इस वैकेंसी के लिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक जरूर बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों आज की जो वैकेंसी है आपके लिए दिल्ली से होने वाली है। तो दिल्ली से आपके लिए परमानेंट यहाँ पर Central Govt की जॉब यहाँ पर आ चुकी है। दोस्तों आज की इस वैकेंसी में हम जानेंगे कितनी पोस्ट होने वाली है, क्या सैलरी होगी आपकी, क्या ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको कैसे अप्लाई करना होगा और क्या फीस रहने वाली है, तो सभी इन्फॉर्मेशन आपको एक ही वीडियो में मिलने वाली है। तो हमारे साथ बने रहें दोस्तों। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं वैकेंसी कहाँ से निकाली गई है। तो आज की जो वैकेंसी होने वाली है All India Institute of Ayurveda A I I A से है, जो कि न्यू दिल्ली से होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, न्यू दिल्ली से होने वाली है और बिल्कुल परमानेंट वैकेंसी यहाँ पर निकाली जा चुकी है। दोस्तों इसकी इन्फॉर्मेशन पूरी आपको हम देंगे इस वीडियो में, तो बने रहें। 26 दिसंबर को नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। यहाँ पर जो भी पोस्ट है वो सब नॉन टीचिंग पोस्ट होने वाली है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पर दिया गया है और कुछ पोस्ट यहाँ पर डेपुटेशन बेसिस पर भी होने वाली है। तो यहाँ पर हम जो बात करेंगे, मेडिकल सुप्रिटेंडेंट की वैकेंसी है, स्टाफ सर्जन की वैकेंसी है डेंटल में, मेडिकल ऑफिसर्स की वैकेंसी है कैजुअल्टी के लिए। इसके साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टाफ नर्स की पोस्ट यहाँ पर दी गई है, जो कि लेवल सेवन रहने वाला है और बिल्कुल रेगुलर बेसिस पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पर होने वाला है। अट्ठारह वैकेंसी यहाँ पर होगी स्टाफ नर्स की, जिसमें दस ओबीसी, अट्ठारह जनरल की है, दस ओबीसी की है, पाँच एससी की है और तीन एसटी की है और चार ईडब्ल्यूएस की है। तो यहाँ पर चौंतीस न्यू दिल्ली के लिए है और छः वैकेंसी गोवा के लिए है और लेवल सेवन रहने वाला है। आपके लिए बिल्कुल डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पर होने वाला है। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे और भी वैकेंसीज़ की, जो कि सीनियर फार्मासिस्ट की है, C S S D supervisor की है, ऑडियोमेट्रिस्ट की है, ophthalmology, M R I technician, radiology assistant, यहाँ पर सभी के लिए वैकेंसी होने वाली है। दोस्तों आप जिस सेक्टर से हैं वो आप अप्लाई करें। अप्लाई के लिए दोस्तों इकतीस जनवरी तक आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल साइट है इसकी A I A A I I A dot G O V dot in और या फिर A I I A requirement dot O R G. Last date इकतीस जनवरी है। इसके साथ ही दोस्तों All India Institute of Ayurveda से वैकेंसी है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। न्यू दिल्ली और गोवा आपकी जॉब लोकेशन होने वाली है। अब बात करेंगे हम क्वालिफिकेशन की।
तो स्टाफ नर्स की जो क्वालिफिकेशन है यहाँ पर मांगा गया है थर्टी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी नर्सिंग यहाँ पर मांगा गया है जो कि रेगुलर हो या फिर फोर ईयर का कोर्स हो आपका बीएससी नर्सिंग आयुर्वेदा में, और पोस्ट बीएससी नर्सिंग हो वो भी अप्लाई कर सकते हैं, टू ईयर का कोर्स जिसने किया हो। Should be registered as a registered nurse, registered midwifery, state nursing council, यानी कि किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन मांगा गया है। बीएससी नर्सिंग आयुर्वेदा को यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा। GNM general nursing and midwifery वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी वालों को थ्री ईयर का हंड्रेड बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस देना कंपलसरी मांगा गया है। Regular course in diploma Ayurvedic nursing and pharmacy वाले भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। टू पॉइंट फाइव ईयर्स का जिनका कोर्स होता है आयुर्वेदा नर्सिंग का, वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। इसी के साथ ही दोस्तों और वैकेंसीज के भी यहाँ पर दिए गए हैं क्वालिफिकेशंस। आपको नोटिफिकेशन हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं आपको कौन सी वैकेंसी के लिए क्या क्वालिफिकेशन की ज़रूरत होगी। जनरल इंस्ट्रक्शंस, जनरल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है, जिसमें आपका जो है अलाउंसेज वगैरह के बारे में लिखा गया है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका जो है उसी पे आप एप्लीकेशन फॉर्म भरें, नहीं तो रिजेक्शन आपको मिल जाएगा। अप्लाई कैसे करना है? अप्लाई के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन है जो कि A I I A requirement dot O R G पर जाकर आप जो है भर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस की यदि बात करें तो यहाँ पर ग्रुप ए पोस्ट के लिए थाउजेंड है और पाँच सौ एस सी एस टी के लिए है। ग्रुप बी और सी के लिए यानी नर्सिंग के लिए पाँच सौ रुपये होने वाले हैं, जनरल ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए, और अदर कैंडिडेट जो एस सी एस टी वाले हैं उनके लिए टू फिफ्टी फ़ीस रहने वाली है। Age relaxation as per government rule के हिसाब से जो सभी में होता है वही रहने वाला है कैटेगरी वाइज। एक्सप्लेनेशन यहाँ पर आपको देना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो सारी हमने लगभग आपको शेयर कर दी है इस वीडियो में। मोड ऑफ सिलेक्शन और एक आपको बता देते हैं। तो यहाँ पर मोड ऑफ सिलेक्शन जो है वो दिया गया है। कैटेगरी वाइज आपको जो है आरक्षण यहाँ पर है। एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए स्पेशल रहने वाला है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होगा। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, यानी कि आपका डायरेक्ट यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर आपका एग्ज़ाम का भी कंफर्म नहीं है। Copy of online application form, admit card issued for written examination, बिल्कुल आपका यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन रहने वाला है। सर्टिफिकेट के लिए आपको date of birth, tenth certificate वगैरह आपको देना होगा। मार्कशीट, डिप्लोमा, सभी डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे एप्लीकेशन फॉर्म में और वेरिफिकेशन के टाइम भी। तो दोस्तों यहाँ पर जितनी भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो सारी हमने लगभग आपको इस वीडियो में बता दी है। तो वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।
जय श्री श्याम।
दोस्तों, हमारा टेलीग्राम चैनल यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर 2.7 के सब्सक्राइबर हैं और दोस्तों यहाँ पर यदि आपको इनके यूट्यूब से नोटिफिकेशन नहीं प्राप्त होता है तो सभी वीडियो की अपडेट हम इस वीडियो इस चैनल पर डालते हैं। इसके साथ ही दोस्तों सभी नोटिफिकेशंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर अभी लेटेस्ट जैसा कि आप देख सकते हैं जिपमर से नोटिफिकेशन आया है जो कि हमने डाल दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर लेटेस्ट नोटिफिकेशन हम डालते हैं, साथ में कभी-कभी क्यूज के क्वेश्चन भी डालते रहते हैं। तो इम्पोर्टेंट अपडेट के लिए दोस्तों अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें।